अदर्स, एक और जहाँ ये आर्ट है, एक और जहाँ यदि बहुत अच्छा INTERVIEW की तैयारी हो तो एक सच्चाई को निकालता है। On the other hand usually celebrities, celebrities मतलब मैंने आपको बताया प्रसिद्ध लोग, who them see themselves as victim. Victim मतलब क्या होता है? विक्टिम मतलब वह व्यक्ति जिस पर जो जिस पर हमला हुआ है, जिस पर कुछ गलत काम हुआ है। Others, usually celebrities, who see themselves as victim might despise the interview as an unwanted intrusion. Victim मतलब किसी ने किसी पर हमला किया तो जिस पर हमला किया वो विक्टिम कहलाया। डिस्पाइज मतलब नफरत करना। सेलिब्रिटी माइट डिस्पाइज क्योंकि वो सोचते हैं कि इस INTERVIEW के वो विक्टिम हैं। और तीसरा शब्द क्या है? तीसरा शब्द है विक्टिम के अलावा अनवारंटेड इंट्रूजन। अनवारंटेड मतलब अवांछनीय और इंट्रूजन मतलब दखलन, दखल करना। टू इंट्रूड मीन्स दखल देना, उससे बना इंट्रूजन, और इंट्रूजन मतलब दखल। तो जो सेलिब्रिटी, एक और तो INTERVIEW जो है इट यदि हाईएस्ट फॉर्म में है, बहुत अच्छा यदि है, तैयारी पूरी की गई है, तो एक बहुत बड़ी कला है। वहीं दूसरी ओर जो सेलिब्रिटीज़ हैं, जो बड़े प्रसिद्ध लोग हैं, वो INTERVIEW में अपने को विक्टिम मानते हैं और उन महसूस करते हैं और एक तरीके से वो INTERVIEW देने से नफरत करते हैं। दे डिस्पाइज, टू डिस्पाइज मतलब नफरत करना, और सोचते हैं कि INTERVIEW जो है वह उनके निजी जीवन में एक तरीके से दखलंदाजी है। अब ये कैसे, इस पर हम आगे इस कहानी में इस चर्चा होती है। उनको लगता है कि INTERVIEW लेने वाला हमारे निजी जीवन की सब जानकारियाँ ले लेता है और इस प्रकार हमारा निजी जीवन कुछ भी नहीं रह जाता। बड़े ऊटपटांग सवाल पूछता है और हमसे सच्चाई निकलवाई लेता है। सो एक और INTERVIEW, on the one hand INTERVIEW is an art, on the one hand INTERVIEW is a source of bringing out truth, something very good. On the other hand it is disliked, hated, despised by the celebrities. And reason is unwarranted intrusion into their life. बेमतलब के दखलंदाजी है उनके जीवन में, ऐसा उनका मानना है। और या उनको ये भी लगता है कि ये जो INTERVIEW हमारा लेते हैं, it somehow diminishes them. Diminish करना मतलब कम कर देना।
उनकी चमक को कम कर देता है। INTERVIEW से उनका नुकसान ही होता है ऐसा उनको लगता है। It diminishes them, को कम कर देता है। Just as in some primitive culture, it is believed that if one takes a photographic portrait of somebody, then one is stealing that person's soul. उनका कहना होता है, उनका सोचना है कि हमसे INTERVIEW लेकर हमारा जो व्यक्तित्व है, हमारी जो, अ, दुनिया के सामने जो इमेज है महानता की, वो छोटी हो जाती है, क्योंकि बहुत सारी सच्ची बातें निकल आती हैं सामने, निजता खत्म हो जाती है। The writer says it is something like, ये उसी तरह का उदाहरण है, it is something like a an artist making a portrait, photographic portrait of somebody. खासकर पुराने जमाने में प्रिमिटिव कल्चर, जैसे पहले माना जाता था कि जब एक आर्टिस्ट किसी का बिल्कुल हूबहू फोटोग्राफिक पोर्ट्रेट, पोर्ट्रेट मतलब, अ, चेहरे, अ, चेहरे की पेंटिंग, चेहरे की चित्रकारी, पोर्ट्रेट, व्यक्ति की पर्सनालिटी की चित्रकारी। सो प्रिमिटिव कल्चर में, पुराने जमाने में, प्रिमिटिव मतलब पुराने जमाने में ऐसा माना जाता था कि एक कलाकार जो है, पेंटर या चित्रकार, वो यदि किसी का हूबहू चित्र बना देता है तो मानो वह उस व्यक्ति की आत्मा को चुरा लिया है। Someone is stealing that person's soul. किसी व्यक्ति की, जिस व्यक्ति का वो पोर्ट्रेट बना रहा है, जिस व्यक्ति का वो चित्र बना रहा है, चित्रांकन कर रहा है, उस व्यक्ति का मानो वह उसकी आत्मा को भी निकाल रहा है और उस चित्र में डाल रहा है। बशर्ते हाँ चित्र कैसा हो, फोटोग्राफिक हो। फोटोग्राफिक मतलब हूबहू। एक बहुत अच्छी पेंटिंग को आप देखेंगे तो इसमें लगेगा इसमें ये जीवंत पेंटिंग है, it's a live painting. ऐसा लगेगा कि इस पेंटिंग में तो वो व्यक्ति साक्षात जीवंत दिखाई दे रहा है। That is called photographic portrait. So these celebrities feel small, they feel a kind of victim. उनको लगता है कि ये हमें छोटा बना देता है, हमारे व्यक्तित्व को छोटा कर देता है। वैसे ही जैसे कि प्रिमिटिव कल्चर में, in the same way that in the primitive culture a somebody draws a photographic portrait of someone, then that someone used to think that he is taking out our soul also.
The writer continues to speak about the interview and quotes V.S. Naipaul. V.S. Naipaul, spelling देखेंगे, बहुत प्रसिद्ध व्यक्ति हैं, Indian born, Indian origin, but mostly lived in West Indies. West Indies में ज़्यादा रहे वी एस नैपॉल, वैसे भारतीय मूल के हैं और he is considered a cosmopolitan writer. Cosmopolitan, बहुत सारे कल्चर को लेके जो चलता है उसे कॉस्मोपॉलिटन कहते हैं। कॉस्मोपॉलिटन सिटी आपने सुना होगा, ऐसे शहर जहाँ पे बहुत सारी संस्कृतियाँ एक साथ पनप रही हों, विभिन्न देशों के लोग, विभिन्न जातियों के लोग, विभिन्न संप्रदायों के लोग वहाँ एक साथ रह रहे हों, तो एक अपना नया कल्चर वहाँ सामने आता। That is called cosmopolitan culture, वैश्विक कल्चर। इसे दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं वैश्विक culture. So he is a cosmopolitan writer, मतलब वैश्विक राइटर हैं, दुनिया के विषयों को लेकर लिखते हैं, किसी एक खास विषय पर नहीं कि भारत पर ही लगातार लिख रहे हों या वेस्ट इंडीज़ पर ही लिख रहे हों या केवल कहानियां लिख रहे हों, नहीं। He used to write on many things from around the world, and so he is a cosmopolitan writer, and he wrote travel books and also documentaries. वो जब डॉक्यूमेंट्री बनाते हैं और ट्रैवल बुक्स लिखते हैं तो he presents his impressions of the country of his ancestors, that is India. तो एज डॉक्यूमेंट्रीज में और इसमें अपने एंसेस्टर्स मतलब पूर्वज, पूर्वजों के बारे में बहुत कुछ लिखते हैं। और पूर्वज कहाँ रहे? भारत में। मतलब उनकी राइटिंग में भारत के बारे में काफ़ी कुछ वर्णन है, चाहे वो ट्रेवलॉग हो, यात्राओं संबंधी किताबें हों उनकी, या उनके डॉक्यूमेंट्रीज हों, उसमें उन्होंने एंसेस्टर्स को लेते हुए लिखा है, अपने पूर्वजों को लेते हुए लिखा है। और चूंकि पूर्वज भारत में थे, उनका कुछ जनरेशन पहले से उनका परिवार भारत का था, इसलिए भारत का वर्णन बहुत है उनकी किताबों में। It's, he was awarded with Nobel Prize for his writing in 2001. 2001 में वी एस नैपॉल को अपनी लेखनी के लिए, वैश्विक स्तर पर लिखने के लिए नोबेल प्राइज का लिटरेचर का अवार्ड मिला था। तो ये वी एस नैपॉल क्या कहते हैं INTERVIEW के बारे में, क्रिस्टोफर उनको लिख, इनके बारे में लिखता है, V S Naipaul feels that some people are wounded.
वुंड मतलब घाव, वुंड मतलब घाव, हाथ में जो घाव हो जाता है उसे वुंड कहते हैं, चोट लगती, चोट या घाव। टू बी वुंडेड मतलब चोट लगना, घाव लगना, चोट लगना। Some people are wounded by interviews and lose a part of themselves. V S Naipaul कहते हैं कि कुछ लोग तो INTERVIEW से घायल हो जाते हैं, INTERVIEW के नाम से उन्हें चोट लग जाती है, INTERVIEW के नाम से वो कहना चाहिए एक तरीके से घबरा ही जाते हैं और अपने स्वयं का मानो एक हिस्सा वो खो देते हैं। Lewis Carroll, another famous writer, very famous writer, the creator of Alice in Wonderland. Alice is the name of a character. Wonderland is the name of an imaginary place. एक कल्पना में देश है जहां एलिस नाम के कैरेक्टर लोग को लेकर लुई कैरोल ने बहुत प्रसिद्ध, विश्व प्रसिद्ध किताब लिखी है। उनका क्या कहना है? Lewis Carroll, the creator of Alice in Wonderland, was said to have had a just horror of the interview. Lewis Carroll कोई सा एक INTERVIEW दे के जब निकले तो किसी ने उनसे पूछा होगा कैसा रहा, ओ my God, उन्होंने यही कहा होगा, horror of an interviewer, a just a horror of an interviewer, and he never consented to be interviewed. उसके बाद उन्होंने कभी भी INTERVIEW देने की सहमति नहीं दी, क्योंकि उनका जो INTERVIEW हुआ था आखिरी, उसका अनुभव बड़ा कड़ुआ था। उन्होंने कह दिया ओ my God, क्या INTERVIEW था। हो सकता है क्या रहा होगा, बहुत कड़ुए तीखे सवाल पूछे गए होंगे, ऐसे सवाल पूछे गए होंगे जिससे सच्चाई निकल के सामने आ रही होगी, उनके जीवन की सच्चाई, व्यक्तिगत जीवन की सच्चाई। हर व्यक्ति के जीवन में बहुत सी चीज़ें ऐसी होती हैं जो बताना नहीं चाहता, लेकिन INTERVIEW लेने वाला यदि बहुत उसमें हुनर है तो वो इस तरीके से सवाल पूछता है कि उत्तर निकलते आते हैं, सच्चाई सामने आती है। और उसी सच्चाई से शायद ये परेशान हो गया लुई कैरोल, और उनका it was a horror of an interview. Horror मतलब आप जानते हैं, हॉरर मूवी, गोस्ट मूवी जो होती है, हॉरर मूवी, हॉरर मतलब घबराहट, घबराना, भयंकर। तो it was horror of an interview, बड़ा भयंकर INTERVIEW था। वो जो आदमी था बड़ा भयंकर था जिसने INTERVIEW लिया।
और उन्होंने कहा उसके बाद आगे कभी भी he never consented to be to consent मतलब सहमति देना। I consent to your proposal I consent to your proposal तुम्हारे प्रस्ताव को मैं सहमति देता हूँ। I don't consent to his ideas उसके विचारों से मैं सहमत नहीं हूँ। टू कंसेंट और कंसेंट मतलब सहमति। तो कंसेंट वर्ड जो है वो क्रिया भी है और उसके अलावा संज्ञा भी है, सहमति भी है। It's a adverb also and it's a noun also. So this was the experience of Lewis Carroll. He never consented to be interviewed. ये मैं सेलिब्रिटीज की बात कर रहा हूं। ऐसा क्या हॉरर हो गया था, ऐसी क्या भयानक बात हो गई थी। It was his horror of being lionized which made him thus repel. Lionize मतलब बड़ा बना देना, आकार में बड़ा नहीं, लोगों की नज़र में किसी को बड़ा बना देना। तो उनका जो अनुभव था वो ऐसा था कि जिसमें उनको ऐसा लगा बहुत बड़ा बना दिया जा रहा है। And which may made him thus repel would be acquaintances. और उसके बाद उनको लगा कि interview इस तरीका का है कि उनके जो परिचित लोग हैं वो अब दूर जाएंगे। टू रिपेल मतलब क्या होता है? रिपल्शन। अट्रैक्ट का उल्टा रिपेल। टू अट्रैक्ट मतलब खींचना, अपनी ओर आकर्षित करना। टू रिपेल मतलब उल्टा करना। मैग्नेट के नॉर्थ और साउथ पोल, यदि दो नॉर्थ पोल को एक साथ आप लाएं तो दोनों एक क्या करते हैं? रिपेल करते हैं। Same pole repel and opposite pole attract. तो यहां पर भी उनको लगा कि it was his horror of being lionized which made him thus repel would be acquaintances. Would be acquaintance, would be acquaintance मतलब क्या? टू एक्वाइंट मतलब मालूम होना, परिचित होना। टू एक्वाइंट मतलब मालूम। I am not acquainted with the life of a village. मैं गांव के जीवन से परिचित नहीं हूं, वाकिफ नहीं हूं, जानता नहीं हूं। Are you acquainted with my father? क्या तुम मेरे पिताजी को परिचित हो, जानते हो? Are you acquainted with the office work culture here? तो एक्वाइंट मीन्स परिचित होना, मालूम होना, जाहिर होना।
वुड बी एक्वाइंटेंस मतलब होने वाले, पर होने वाले परिचित, भविष्य में होने वाले परिचित। सो, इनको लगता था लुई कैरोल को कि ये जो INTERVIEW जिस ढंग का लिया है इससे मेरे आने वाले जो परिचित हैं वो दूर हो जाएँगे। Which made him feel thus repel the would be acquaintance. Would be acquaintance हो जाएँगे, दूर हो जाएँगे। कौन लोग? आने वाले, आने वाले समय में जो पह-, जो लोगों से पहचान होगी वो। Interviewers and, uh, interviewers and the persistent petitioners of his autograph. कौन लोग दूर हो जाएँगे? आने वाले दिनों में उनके जो एक्वाइंटेंस होंगे, जो लोग INTERVIEW लेना चाहेंगे, और उसके साथ ही साथ जो लोग उनके पास आएँगे दस्तखत कर दीजिए इसमें, प्रसिद्ध लोगों के पास भागते हैं ना हम लोग दस्तखत करवाने के लिए, ऑटोग्राफ लेने के लिए उनका। खेल के मैदान में सचिन तेंदुलकर जब मैदान से आउट होके आते हैं तो लोग भागते हैं उनसे ऑटोग्राफ लेने के लिए, प्रसिद्ध लोगों का ऑटोग्राफ लोग लेते हैं। So persistent petitioner for his autograph. Petitioner मतलब जो ऑटोग्राफ का प्रयास करते हैं, पिटीशन करना मतलब जो अनुरोध करते हैं। परसिस्टेंट मतलब लगातार। I cannot persist with you, मैं तुम्हारे, तुमको झेल नहीं सकता, मैं तुम्हारे साथ लगातार नहीं रह सकता। परसिस्टेंट मतलब लगातार। तो लगातार आने वाले, ऑटोग्राफ करवाने वाले, भविष्य में उनसे पहचान बनाने वाले, भविष्य में उनसे INTERVIEW लेने वाले, ये लोग सब नफरत करेंगे। And he would afterward relate the stories of success in silencing such people. मतलब क्या होगा? उनका कहना था कि ये जो INTERVIEW ले रहा था मेरा, हॉरर ऑफ एन INTERVIEW, वो मेरे को बहुत बड़ा बना रहा था। परिणाम क्या होगा कि आने वाले समय में भीड़ लग जाएगी, लोग ऑटोग्राफ के लिए मेरे पास भागेंगे, बहुत लोग पहचान बनाने की कोशिश करेंगे, बहुत लोग INTERVIEW लेने की कोशिश करेंगे। तो हम उनको रिपेल करने लगे, नफरत करने लगे, दूर रखने लगे। और लुई कैरोल यहीं पे नहीं रुके। Lewis Carroll tells people, his friends, how he succeeded in silencing these people. इन लोगों को कैसे वो चुप कराने में सफल हो गया। With much satisfaction and amusement, संतुष्टि के साथ और थोड़े विनोद के साथ भी, हँसी मजाक के साथ उसने इन सबको अपने से दूर कर दिया, because उसको पसंद नहीं था।
This is about Lewis Carroll, V.S. Naipaul, Lewis Carroll. Now there is another third person that the uh, writer Christopher Sylvester talks about, Rudyard Kipling. Rudyard Kipling is another very famous personality. Rudyard Kipling considered himself to be the soldier, ordinary soldier. And Rudyard Kipling is famous for writing that famous book called The Jungle Book. Now, Rudyard Kipling expressed an even more condemnatory attitude toward the interviewer. V.S. Naipaul ने क्या कहा इंटरव्यूअर के बारे में आपने सुना। Similarly, Lewis Carroll had also very negative thinking about interviews. You know about it now. Rudyard Kipling was the worst. He really hated interview. More condemnatory attitude toward the interviewer. To condemn मतलब कड़ी आलोचना करना। टू कंडेम मतलब C O N D E M N और उच्चारण है कंडेम, न is silent, N is silent. To condemn, don't condemn him, उसकी कड़ी आलोचना मत करो, उससे गलती हो गई होगी, don't condemn him. He might have made a mistake, but don't condemn. So coming back to the point, Rudyard Kipling expressed an even more condemnatory attitude. और भी ज़्यादा आलोचना, और भी ज़्यादा कड़ी आलोचना वाला उसका रवैया था रुडयार्ड किपलिंग का। His wife Caroline writes in her diary for October 14, 1892. Diary में उसकी वाइफ ने 14 अक्टूबर अठारह की एक घटना लिखी है और उसमें लिखती हैं that their day was wrecked by two reporters from Boston. Wrecked मतलब तहस नहस हो जाना, शिप रेक मतलब जहाज टूट गया, बुरी तरह तहस नहस हो गया। All these things wrecked my dreams, मेरी सारे सपनों को तोड़ दिया, तहस नहस कर दिया। The loss of my senior family members wrecked me. मेरे जो सीनियर फैमिली मेंबर्स जो चले गए किसी घटना में, स्वर्गस्थ हो गए, उसने मेरे जीवन को तहस नहस कर दिया। To wreck, W R E C K. So Caroline wife writes कि 14 अक्टूबर अठारह को दो रिपोर्टर आए थे बॉस्टन के, उन्होंने मेरा हम लोगों का पूरा दिन बर्बाद कर दिया, तहस नहस कर दिया, बर्बाद कर दिया। Wrecked by two reporters from Boston, their day was wrecked by, वो हमारा दिन बर्बाद कर दिया। Why do I refuse to be interviewed? Because it is immortal.
उसने कहा रुडयार्ड किपलिंग ने कि मैं रिफ्यूज क्यों करता हूँ INTERVIEW के लिए, मालूम है आपको? Why do I refuse INTERVIEW? मैं साक्षात्कार क्यों मना करता हूँ, साक्षात्कार से दूर क्यों रहता हूँ? इसलिए क्योंकि it is immoral, ये अनैतिक है। इमोरल, अनैतिक। It is a crime, ये एक अपराध है। Just as much of a crime as merit punishment, और इतना बड़ा अपराध है कि उसकी सजा मिलनी चाहिए। मैं INTERVIEW के सख्त खिलाफ हूँ। एक अपराध से कम नहीं है INTERVIEW, और अपराध है तो सजा मिलनी चाहिए। अनैतिक भी है। And then he further says, यदि किसी ने मुझ पर हमला किया हो तो ऐसा लगता है मुझे INTERVIEW लेने वाला, मानो किसी ने हमला कर दिया। Offence against any my person, offence, मुझ पर अपराध किया हो। एज एन असॉल्ट, मानो किसी ने हमला किया हो। And just as much merits punishment. वो कहते हैं मैं INTERVIEW इसलिए मना करता हूँ क्योंकि मुझे अनैतिक लगता है, एक अपराध लगता है, इतना बड़ा अपराध लगता है कि इसकी सज़ा मिलनी चाहिए। ऐसा लगता है मानो, आ, किसी ने मुझ पे हमला कर दिया है। ऐसा लगता है कि मानो, आ, कोई ऑफेंस कर दिया हो, किसी ने अत्याचार कर दिया हो, और इसलिए सज़ा मिलनी चाहिए। It is cowardly and vile, ये कायरता की निशानी है और नीचता की निशानी। वाइल माने नीच, V I L E vile. Cowardly मतलब डरपोक, कावर्ड मीन्स डरपोक, और कावर्डली एडजेक्ट एडवर्ब हो गया डरपोक जैसा। किसी डरपोक जैसे कम नहीं और नीचता से कम नहीं है। No responsible man would ask it, much less give it. Read this line, beautiful line. No responsible man would ask it, much less give it. जो जिम्मेदार व्यक्ति हैं वो INTERVIEW के लिए पूछेंगे नहीं और देने की तो बात ही दूर। जिम्मेदार लोग जो हों, रिस्पॉन्सिबल पीपल जो हों, रिस्पेक्टेबल पीपल जो हैं, इज्जत चाहते हैं, जो अपनी इज्जत देखना चाहते हैं, अपनी इज्जत रखते हैं, अपनी इज्जत को आ, अहम बनाए रखना चाहते हैं, वो INTERVIEW मांगेंगे नहीं और ऊपर से देने की तो बात ही दूर।
तो यदि इज्जत बचाए रखना है तो इंटरव्यूअर से दूर रहो। This is what Rudyard Kipling has to say. Yet Kipling had himself perpetrated such an assault. ये वही किपलिंग है जिसने इतना सब कह दिया और इंटरव्यूअर और इंटरव्यू की इतनी कड़ी आलोचना कर दी। वही किपलिंग है जिसने स्वयं परपिट्रेटेड असॉल्ट, असॉल्ट मतलब हमला मैंने बताया, A double S A U L T, attack करना, और टू परपिट्रेट मतलब किसी प्रथा को, प्रक्रिया को जारी रखना। परपिचुएट मतलब भी किसी प्रथा प्रक्रिया को जारी रखना। दो शब्द हैं यहाँ देखिए, परपिचुएट और परपिट्रेट। परपिट्रेट मतलब गंदी कथा, गंदी प्रथा को, आ, आ, किसी गलत प्रथा को, किसी गंदी चीज को जारी रखना, उसे कहेंगे, उसके लिए हम बोलेंगे परपिट्रेट। और किसी अच्छी चीज को जारी रखेंगे तो उसको बोलेंगे perpetuate. To perpetuate the memory of our freedom fighters, we study about them. उन लोगों के बारे में अच्छी प्रथाएं जानने के लिए हम क्या करते हैं, उनके बारे में पढ़ते हैं। तो अच्छी के लिए क्या है, परपिट्रे-, परपिचुएट। और बुरी प्रथाओं के लिए we must not perpetuate the practices of the dacoits, practices of the, um, uh, criminals. अपराधियों की जो बुरी प्रथाएं हैं, बुरी आदतें हैं, उसे नहीं, उसका पालन नहीं करें। सो यहाँ पर रुडयार्ड किपलिंग कहते हैं that Kipling had himself, मतलब कि एक ओर जहाँ कहते हैं कि मैं तो बिल्कुल इससे नफरत करता हूँ, वहीं दूसरी ओर Rudyard Kipling himself did this wrong by taking interview of a very famous person called Mark Twain. Mark Twain is another famous writer, world famous writer. ये मार्क ट्वेन जो नाम है ये उपनाम है। उपनाम मतलब आप समझते हैं, आ, कुछ लोग अपने को एक अलग नाम दे देते हैं। अंग्रेजी में उसे कहते हैं पेन नेम। क्या कहते हैं? Pen name, P E N, pen, pen name. लिखने के लिए वो नाम लिख देते हैं, अपना असली नाम नहीं लिखते। जैसे Suryakant Tripathi Nirala, Nirala is a pen name, उनका नाम था सूर्यकांत त्रिपाठी। ऐसे ही प्रसिद्ध साहित्यकार, प्रसिद्ध, आ, कवि रामधारी सिंह, उपनाम है उनका दिनकर। तो उसे हिंदी में जहाँ उपनाम कहते हैं वहीं अंग्रेजी में इसे पेन नेम कहते हैं। और इसका दूसरा अंग्रेजी में शब्द है pseudonym, P S E U D A N I N Y M, pseudonym. Pseudonym, pen name. So Mark Twain is the pen name of a famous person. And he became so famous by his pen name that practically people forgot his real name. If you want to know a little more about Mark Twain and you want to know his real name, do a small exercise by Google. By Googling in a mobile and have a little more understanding of this great writer. So Rudyard Kipling, who himself was so critical about this man, uh, this interview, himself takes the interview, himself leads the assault, perpetrates the assault. बहुत व्यंग्यात्मक तरीके से क्रिस्टोफर ने लिखा है कि वही किपलिंग जो INTERVIEW की इतनी आलोचना कर रहा था, वो स्वयं ने भी INTERVIEW लिया है, और वो भी किसका? मार्क ट्वेन का, कुछ साल पहले, ओनली फ्यू इयर्स बैक।